Tez khabar चौबीस और आपके साथ मैं हूं आज। इस वक्त प्रदेश की राजनीतिक गलियारे से बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जहां कांग्रेस के नगरीय प्रशासन मंत्री जयवर्धन सिंह ने वन मंत्री उमंग सिंघार को सलाह देते हुए कहा कि अगर उन्हें किसी से शिकायत है तो वह पार्टी में बात करे, पब्लिक फोरम में नहीं। इधर कांग्रेस में चल रही हलचल को लेकर बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह ने कहा कि कांग्रेस की सरकार को गिराने की जरूरत नहीं है, वह खुद ब खुद गिर जाएगी। दरअसल मध्य प्रदेश की राजनीति का घमासान शांत होने का नाम नहीं ले रहा है। कांग्रेस कभी बीजेपी से घिरती है तो कभी अपने ही मंत्री और विधायकों से। तो हम बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश के राजनीतिक घमासान की, जिसमें कांग्रेस के वन मंत्री उमंग सिंघार द्वारा अपने ही दल के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह को लेकर बड़ा बयान दिया था, जिसमें उमंग सिंघार द्वारा दिग्विजय पर बयानबाजी करते हुए गंभीर आरोप भी लगाए गए थे, जिसके बाद से प्रदेश की राजनीति में एक भूचाल सा आ गया है। बता दें कि प्रदेश के वन मंत्री उमंग सिंघार द्वारा दिग्विजय पर की गई टिप्पणी पर उनके पुत्र और नगरीय प्रशासन मंत्री जयवर्धन सिंह ने कहा कि हमारे एक नेता हैं, वो हैं मुख्यमंत्री कमलनाथ। पार्टी में जो कुछ चल रहा है वह सब जल्द ही क्लियर हो जाएगा। हम सब कांग्रेस पार्टी के वफादार कार्यकर्ता हैं और पार्टी के हित में काम करेंगे। उन्होंने कहा कि उमंग सिंघार मेरे साथी हैं, उन पर कोई टिप्पणी नहीं कर सकता, पर अगर उन्हें कोई शिकायत है तो पार्टी की बजाय पब्लिक फोरम में बात क्यों की, यह खुद उमंग सिंघार बताएं। इधर पी चिदम्बरम और डी शिवकुमार मामले में मंत्री जयवर्धन सिंह ने कहा कि जानबूझकर कांग्रेस और राजनीतिक लोगों को परेशान किया जा रहा है।
जी देखिए, जो भी कुछ हो रहा है, आ, मैं पहले भी कह चुका हूँ, मैं वही बात दोहराऊंगा। हमारे एक ही नेता हैं, एक ही ऐसे व्यक्ति हैं जो सरकार चला रहे हैं और वो हमारे लोकप्रिय मुख्यमंत्री माननीय कमलनाथ जी हैं। जो कुछ ये सब चल रहा है ये सब आ, पूरा क्लियर हो जाएगा। आ, और क्योंकि आ, चाहे हम बात करें कोई भी मंत्री के बारे में, विधायक के बारे में, हम सब कांग्रेस पार्टी के वफादार कार्यकर्ता हैं और पार्टी के हित में काम करेंगे। अगर जनता के आशीर्वाद से कांग्रेस पार्टी की सरकार मध्य प्रदेश में बनी है पंद्रह साल बाद, हम पूर्ण रूप से जनता की सेवा के लिए समर्पित रहेंगे।
सिंगार जी इसलिए आरोप लगा रहे हैं।
देखिए, उमंग सिंघार जी कैबिनेट में मेरे साथी हैं, मैं उनके बारे में पब्लिक में कोई टिप्पणी नहीं करूंगा।
ये तो बता सकते हैं कि वो पार्टी फोरम की बजाय पब्लिक फोरम में जाके बातें क्यों कह रहे हैं?
तो ये उमंग सिंघार बताएं, मैं क्यों बताऊं उसमें, वो उनका है।
जो माना दुलाल जी कह रहे हैं कि बीजेपी के एजेंट है वो।
देखिए, मैं उस पर कोई टिप्पणी नहीं करूंगा।
पी चिदम्बरम जी तो अब फिलहाल
ये तो आ, सिर्फ राजनीतिक रूप से जो भी कांग्रेस के दिग्गज नेता हैं, चाहे चिदम्बरम साहब हो, चाहे कर्नाटक के डी के शिवकुमार साहब हो, सबको जान करके प्रताड़ित किया जा रहा है, परेशान किया जा रहा है और सिर्फ पॉलिटिकली वेंडेटा है ये और कुछ नहीं है।
इधर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह ने जबलपुर में मीडिया से चर्चा करते हुए कहा कि कांग्रेस पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि प्रदेश कांग्रेस के दो बड़े नेता नहीं चाहते कि आगे भी सी एम कमलनाथ बने रहें। उन्होंने कहा कि कांग्रेस सरकार सी एम कुर्सी छीनने और बचाने के इर्द गिर्द घूम रही है। राकेश सिंह ने कहा कि कांग्रेस के विधायक और मंत्री खुद राज्य सरकार की नाकामी गिना रहे हैं। उन्होंने कहा कि या तो जनहित पर ध्यान दें या कमलनाथ सी एम की कुर्सी छोड़ें। कमलनाथ जिस दिन कुर्सी छोड़ेंगे उसी दिन कांग्रेसी खुद सरकार गिरा देंगे।
और ना ही कोई एक मुख्यमंत्री है। हम प्रारंभ से ही कहते थे तो कांग्रेस के लोग इस बात का आरोप लगाते थे कि हम अनर्गल बातें कह रहे हैं, लेकिन पहले दिन से हम कह रहे थे कि इस सरकार में तीन तीन मुख्यमंत्री हैं। कब किस मुख्यमंत्री का निर्णय चलेगा ये घोषित मुख्यमंत्री कमलनाथ जी को भी नहीं मालूम है। और आज कमलनाथ जी की स्थिति बड़ी असहाय मुख्यमंत्री की स्थिति है। वो ना तो किसी को रोक पाने की स्थिति में है और ना ही सरकार ठीक से वो चला पा रहे हैं। पैसों की बंदर बाट के आधार पर ये सरकार चल रही है। जब जिसको उसका हिस्सा मिलना कम होता है वो अपनी ही सरकार के खिलाफ बोलना प्रारंभ कर देता है और उसके कारण पहले दिन से ही जब से ये सरकार बनी है आज तक जनता से जुड़े हुए जनता के हितों के विषय पर सरकार का कोई ध्यान नहीं है। ये केवल अपने विधायक और अपने मंत्रियों को ही उपकृत करने में लगे हैं। कौन मुख्यमंत्री होगा, घोषित रूप से कमलनाथ जी हैं, लेकिन बाकी के दो और बड़े नेता वो भी इस प्रयास में हैं कि कमलनाथ जी ज़्यादा समय तक मुख्यमंत्री ना रहें। कमलनाथ जी इस प्रयास में है कि किसी तरह से मैं मुख्यमंत्री के रूप में बना रहूं और इसी प्रयास के इर्द गिर्द ये पूरी सरकार घूम रही है। और जहां तक आरोप का सवाल है तो हम तो घोषित रूप से जो उनके जनता विरोधी निर्णय है उनके बारे में कहते आए हैं। हमने प्रारंभ से कहा है कि सरकार ने केवल एक ही उद्योग स्थापित किया है, वो तबादला उद्योग। उसके अलावा प्रदेश में विकास के कोई कार्य सरकार के किए हुए नहीं दिखाई देते। लेकिन अब तो कांग्रेस के मंत्री और कांग्रेस के विधायक खुद ही जब कह रहे हैं तो ऐसी स्थिति में कमलनाथ जी को असहायता से के स्वरूप से बाहर निकलना चाहिए और या तो इस्तीफा देकर कांग्रेस के नेतृत्व से वो कहें कि वो जिसे मुख्यमंत्री बनाना चाहें उसको मुख्यमंत्री बनाएं, या फिर।